स्ट्रिक्ट वार्निंग, कृपया इस वीडियो को अकेले में देखें क्योंकि ये मूवी आपकी सोच से भी ज्यादा रोमांटिक है। घर वालों में देखने पर जूते और चप्पलों की बारिश हो सकती है। हेलो दोस्तों, रोमांटिक मूवीज एक्सप्लेन चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए दो हज़ार छह में रिलीज हुई एक बहुत ही रोमांटिक मूवी monamour को एक्सप्लेन करने वाले हैं। कहानी की शुरुआत में हम एक खूबसूरत हाउसवाइफ मार्ता को देखते हैं। मार्ता के पति का नाम दारियो है। दारियो एक बुक पब्लिशर है और वो काफी ज्यादा अमीर है। मार्ता अपने हस्बैंड दारियो से बहुत प्यार करती है। शुरू शुरू में दारियो और मार्ता बहुत खुश थे, लेकिन अब बहुत समय से दारियो मार्ता को सेटिस्फाई नहीं कर पाया है, जिस वजह से अब मार्ता बहुत उदास रहती है। मार्ता को रातों में नींद भी नहीं आती, बल्कि वो सिर्फ अपने पुराने दिनों के बारे में सोचती रहती है जब वो दारियो के साथ बहुत खुश थी। मार्ता के साथ इन दिनों जो कुछ भी चल रहा है वो सब कुछ वो एक जर्नल में नोट करती है और उस जर्नल को वो अपनी अलमारी में छुपा देती है। मार्ता ने अभी अपने हस्बैंड दारियो को उदास रहने के बारे में कुछ नहीं बताया है। एक दिन जब दारियो अपने ऑफिस चला जाता है तो टाइम पास करने के लिए मार्ता एक म्यूजियम में आती है, लेकिन इस म्यूजियम में मार्ता को एक आदमी देख लेता है। ये आदमी मार्ता को बिल्कुल भी नहीं जानता और ना ही मार्ता इसे जानती है। बिना किसी जान पहचान के वो आदमी मार्ता की फोटोज खींचने लगता है। मार्ता ये देखकर डर जाती है। वो उस म्यूजियम से भागने लगती है। तभी वो आदमी उसका पीछा करता है। एक जगह पर वो मार्ता को पकड़ लेता है और उसे जबरदस्ती किस करने लगता है, लेकिन तभी वहां पर स्कूल के कुछ बच्चे आ जाते हैं, जिस वजह से वो आदमी मार्ता को छोड़ देता है। मार्ता वहां से वापस अपने घर आ जाती है। रात में मार्ता इस बारे में अपने हस्बैंड दारियो से बात करती है, लेकिन दारियो की बातों से हमें साफ पता चलता है कि उसे इस बात में कोई इंटरेस्ट नहीं है। बजाय कोई एक्शन लेने के वो मार्ता को उसके साथ एक पार्टी में चलने के लिए कहता है। मार्ता रात में अपने हस्बैंड दारियो के साथ एक पार्टी में चली जाती है, जहां पर दारियो अपने फ्रेंड्स के साथ बिजी हो जाता है। वो मार्ता को अकेला छोड़ देता है, लेकिन तभी मार्ता के पास इस पार्टी में वही आदमी आता है जो उसे म्यूजियम में मिला था। मार्ता उस अनजान आदमी के साथ डांस करने लगती है, लेकिन इससे भी दारियो को कोई फर्क नहीं पड़ता। डांस करते करते ही वो आदमी मार्ता को इस जगह से दूर ले जाता है, जहां पर वो मार्ता के साथ शारीरिक संबंध बनाने की कोशिश करता है। लेकिन अभी उन्होंने स्टार्ट भी नहीं किया था कि तभी वहां पर मार्ता की फ्रेंड सिल्विया आ जाती है। सिल्विया और मार्ता बहुत अच्छी फ्रेंड्स हैं, इसलिए वो दोनों एक दूसरे को देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। सिल्विया बात करते करते मार्ता को वॉशरूम में ले आती है, जहां पर वो मार्ता से उस अनजान आदमी के साथ होने की वजह पूछती है।
तभी मार्ता उसे सब कुछ बता देती है कि किस तरह दारियो उसे सेटिस्फाई नहीं कर पा रहा है, इस वजह से वो आज अपनी लाइफ में बहुत उदास है। ये सुनकर सिल्विया उसे किसी आदमी के साथ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर करने की सलाह देती है। वो मार्ता से कहती है कि कुछ टाइम पहले मैं भी तुम्हारी तरह परेशान थी, लेकिन फिर मैंने एक आदमी के साथ संबंध बनाए, जिसके बाद मेरी जिंदगी पूरी तरह से बदल गई। रात में मार्ता अपने हस्बैंड दारियो से उस अनजान आदमी के बारे में बात करती है। वो उसे सब कुछ बताती है कि उसने उस अनजान आदमी के साथ क्या किया। ऐसा करके वो दारियो को जलाना चाहती थी। इस बात के जवाब में दारियो मार्ता को बताता है कि वो आदमी एक नंबर का कमीना है, मैं उसे जानता हूँ, वो सिर्फ लड़कियों को अपने लिए इस्तेमाल करता है। सुबह जब मार्ता नींद से जागती है तो उसके दरवाजे पे एक वेटर लेटर लेकर आता है। ये लेटर उसी अनजान आदमी का होता है जो अपना नाम लियोन बताता है। वो मार्ता को एक पार्टी में मिलने के लिए बुलाता है, लेकिन बाथरूम जाने पर मार्ता को दारियो का एक नोट मिलता है। दारियो ने भी उसे एक पार्टी में आने के लिए कहा था। मार्ता दारियो को छोड़कर लियोन से मिलने के लिए एक रेस्टोरेंट में चली जाती है, जहां पर वो लियोन के लिए एक घंटे तक इंतजार करती है। एक घंटे के बाद लियोन उससे मिलने आता है। मार्ता और लियोन एक दूसरे के साथ कुछ देर तक बातें करते हैं। इसके बाद वो लोग बिना खाना खाए ही बाथरूम में चले जाते हैं, जहां पर वो दोनों शारीरिक संबंध बनाते हैं। वहीं दूसरी तरफ दारियो अपने ऑफिस से घर आ जाता है, क्योंकि वो कोई फाइल भूल गया था। वो घर में उस फाइल को ढूंढने लगता है। वो मार्ता की अलमारी खोलता है, जिसमें उसे मार्ता का वो जर्नल मिलता है। वो उस जर्नल को पढ़ने लगता है तो उसे लियोन और मार्ता के बारे में सब कुछ पता चल जाता है। वो जर्नल पढ़ने के बाद दारियो को मार्ता पर बहुत गुस्सा आता है। वो उस जर्नल को पढ़ने के बाद फिर से मार्ता की अलमारी में रख देता है। रात में जब मार्ता अपने घर पे होती है तभी दारियो उसके पास आता है। वो उसे लियोन के बारे में कन्फ्रंट करता है। दारियो मार्ता से कहता है कि तुमने मुझे चीट किया, जबकि इस बात की मुझे तुमसे उम्मीद नहीं थी। वो मार्ता पर बहुत गुस्सा करता है। वो उस पर हाथ भी उठाता है। मार्ता डरकर वॉशरूम में चली जाती है और दारियो गुस्से में शराब पीने के बाद अपने घर में तोड़फोड़ करता है। अगली सुबह जब दारियो अपने ऑफिस चला जाता है तो मार्ता अपने फोन से लियोन को कॉल करके मिलने के लिए बुलाती है। लियोन मार्ता को मिलने के लिए अपने घर पे बुला लेता है, जिसके बाद मार्ता लियोन के घर पे चली जाती है। लेकिन लियोन के कमरे के बाहर इस बिल्डिंग का मालिक मार्ता को बहुत अजीब तरीके से घूरता है।
जिसके बाद वो मार्ता को लियोन के कमरे में ले जाता है। लियोन अपने कमरे में बैठकर धुआं फूंक रहा था। मार्ता के आते ही वो खड़ा हो जाता है। मार्ता और लियोन फिर से एक दूसरे के साथ नाजायज संबंध बनाते हैं। वो मार्ता की आंखों पर पट्टी बांध देता है और उसकी तस्वीर बनाने लगता है। कुछ देर के बाद वो बिल्डिंग के मालिक को भी अपने कमरे में बुलाता है, जिसके बाद लियोन और बिल्डिंग का मालिक एक साथ मिलकर मार्ता के साथ इंटीमेट हो जाते हैं। इस दौरान मार्ता बहुत एंजॉय करती है। वहीं दूसरी तरफ एक पार्टी में दारियो मार्ता का इंतजार कर रहा था। इस पार्टी में उसे मार्ता की फ्रेंड सिल्विया दिखती है। वो सिल्विया के पास जाकर उससे मार्ता के बारे में पूछने लगता है। तभी सिल्विया उसे बातों बातों में ही बता देती है कि मार्ता उसके साथ खुश नहीं है, इसलिए वो किसी के साथ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कर रही है। रात में जब दारियो अपने कमरे में सो रहा था तब मार्ता देर रात घर आती है। वो छुप छुप कर अपने घर में घुस जाती है और अपना सामान पैक करने लगती है ताकि वो लियोन के साथ भाग सके। लेकिन उसी वक्त दारियो भी जाग जाता है। वो मार्ता को कन्फ्रंट करता है। मार्ता और दारियो फिर से एक दूसरे के साथ झगड़ा करते हैं। झगड़े के बाद दोनों इंटीमेट हो जाते हैं और अब की बार दारियो मार्ता को शांत कर देता है। और इसी के साथ ये मूवी यहाँ पर समाप्त होती है। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपने हमारी आज के इस वीडियो को बहुत एंजॉय किया होगा। ऐसे ही वीडियोस को रोज एंजॉय करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आपको ये वीडियो कैसी लगी ये हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, उससे हमें आपके फीडबैक का पता चलता है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए thank you, take care and goodbye.